हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे क्लास class of pawan में। तो cg board Raipur class 10th assignment first है, ये सब्जेक्ट है हिंदी। तो यहाँ पे देखिए आपका क्वेश्चन इस प्रकार है। पहला क्वेश्चन है, निम्न पद्यांशों का भावार्थ लिखिए, है ना, इसके अर्थ लिखने हैं संदर्भ प्रसंग सहित। तो देखिए यहाँ पे दुर्गम बर्फानी घाटी में शत सहस्त्र फुट ऊंचाई पर अलग नाभि से उठने वाले निज के ही उन्मादक परिमल के पीछे धावित हो होकर तरह तरुण कस्तूरी मृग को अपने पर चिढ़ते देखा है। तो इसके भावार्थ लिखने हैं। तो संदर्भ इस प्रकार होगा। प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के बादल को घिरते देखा है, पाठ से अवतरित, जिसके रचयिता कवि नागार्जुन है। प्रस्तुत पद में कवि ने कस्तूरी मृग के बारे में वर्णन किया है। तो व्याख्या है, कवि कहते हैं कि मुझे हिमालय की श्वेत निर्मल हिम आच्छादित सैकड़ों हजारों फीट की ऊंचाई वाले शिखरों के मध्य काले भूरे बादलों से घिरी हुई दुर्गम घाटियों में अपनी ही नाभि से सन्निहित कस्तूरी की सुगंध से उन्मादी बने मानो स्वयं से चिढ़कर इधर उधर भागते हुए कस्तूरी मृग को देखकर सौभाग्य प्राप्त हुआ है। मैंने हिमालय के हिम आच्छादित ऊंचे ऊंचे शिखरों पर काले भूरे घिरते बादलों की शोभा को निहारा है। इसके बाद है विशेष, कवि ने हिमाच्छादित बादलों से घिरी दुर्गम घाटियों के मध्य कस्तूरी मृगों के युक्त से युक्त सौंदर्य का चित्रण किया है। भाषा संस्कृतनिष्ठ, परिष्कृत एवं परिमार्जित है। शब्द मैत्री और अनुप्रास अलंकार का उपयोग किया गया है। ठीक है, इसके बाद है क्वेश्चन नंबर दो, कवि ने चकवा और चकई द्वारा किन मनोभावों को कविता में बताना चाहते हैं? तो एक दूसरे से बिछुड़कर विरह दुख का अनुभव करते हैं, परंतु सूर्योदय के साथ उनके सम्मिलन का समय पुनः शुरू हो जाता है। वे एक दूसरे से मिलकर रात के विरह दुख को भुलाकर खुशी एवं प्रसन्नता में खो से जाते हैं। कवि यह बताना चाहता है कि सुख और दुख जीवन की दो पहलू है, अतः इनका हम धैर्यपूर्वक सामना करें, तभी जीवन का महात्म्य चरितार्थ होगा। फिर इसके बाद है अगला, मानसरोवर के कमल को स्वर्णिम कमल कहने का क्या आशय है? प्रातः काल में मानसरोवर के जल में विकसित रक्त श्वेत कमलों की हिम कणों से लसित पंखुड़ियों पर प्राप्त कालीन सूर्य की पड़ती हुई सुनहरी किरणों से कमल दलों की सुषमा स्वर्णमयी हो जाती है, इसलिए मानसरोवर के कमलों को स्वर्णिम कमल कवि ने कहा है। फिर इसके बाद है क्वेश्चन नंबर तीन, नर्मदा का उद्गम अमरकंटक पाठ में वर्णित नैसर्गिक सौंदर्य का किन्हीं चार बिंदुओं में वर्णन कीजिए। ठीक है, तो वर्णन इस प्रकार है, देखिए इसको आप चाहो तो पॉइंट बना सकते हो। ठीक है, तो नर्मदा का उद्गम पाठ में अमरकंटक एक ऐसा प्राकृतिक मनोहर स्मरणीय स्थल है जहाँ से घाटी झाड़ियों व ऊंचे ऊंचे वृक्षों से आच्छादित पहाड़ियों के बीच से नर्मदा प्रवाहित होती है। वनीय यह खेत खलिहानों की हरियाली, पहाड़ियों की नैसर्गिक शोभा, ऊंचाइयों से गिरते हुए जलप्रपात, झरझर की मधुर ध्वनि के साथ झरते झरने, पशु पक्षियों के मधुर कलख, ऋषि मुनियों के आश्रम, सहज श्रद्धा के केंद्र, अनेक मंदिरों से न केवल नर्मदा के महात्म्य में अभिवृद्धि होती है, अपितु यह नैसर्गिक छटा हमारे मन को मुग्ध कर देती है। नर्मदा का भेड़ा घाट, जलप्रपात, ऊंचे पहाड़ से खाई में गिरती जलधार, नीचे गिरकर धुआं सा उठती जल की बूंदें अति मनोहारी लगती है। ऐसा प्रतीत होता है कि मानो बादल ही धरती पर उतर आए हों। यहाँ का वातावरण शांत चित्त, आरोग्यप्रद। यहाँ कई ऋषियों की तपोभूमि होने के कारण हमें अपनी संस्कृति और सभ्यता की याद दिलाती है। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर चार है हमारा, अमरेश्वर के कंठ से ही नर्मदा निकलती है, यह पंक्ति किस संदर्भ में कही गई है? तो अमरकंटक में नर्मदा नदी कुंड के पूर्व में एक छोटा सा मंदिर है जिसे शिव प्रतिष्ठित, जिसमें शिव प्रतिष्ठित है। अमरेश्वर के कंठ से ही नर्मदा निकलती है। यह कंठ ही नर्मदा का आदिम स्रोत है। जल शिव के कंठ से निकलकर कुंड में एकत्रित होता रहता है, जिसे नर्मदा कुंड कहते हैं। फिर इसके बाद है क्वेश्चन नंबर पाँच, अपने विद्यालय में प्राचार्य को स्थानांतरण व चरित्र प्रमाण पत्र प्रदान करने हेतु आवेदन पत्र लिखिए। सेवा में श्रीमान प्राचार्य महोदय, शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय शंकर नगर रायपुर। ठीक है, स्थानांतरण, इसमें चाहो तो आप अपना स्कूल का नाम लिख सकते हो। स्थानांतरण व चरित्र प्रमाण पत्र हेतु आवेदन पत्र। महोदय, सविनय निवेदन है कि यहाँ पे देखिए, मेरे पिताजी का स्थानांतरण दुर्ग हो गया है। मैं आपकी शाला से कक्षा दसवीं अ की नियमित छात्र हूँ या छात्रा हूँ लिख सकते हो। मैं आगे की पढ़ाई अपने पिता व परिवार के साथ दुर्ग में रहकर करना चाहती हूँ। लड़के लोग चाहता हूँ लिखना। अतः मुझे शाला स्थानांतरण प्रमाण पत्र और चरित्र प्रमाण पत्र प्रदान करने की कृपा करें। धन्यवाद। दिनांक डाल दीजिएगा और इसके बाद भवदीय यहाँ पे अपना नाम लिख दीजिएगा। ठीक है, तो इस प्रकार ये टोटल assignment के पांचों क्वेश्चन के आंसर मैंने बता दिए हैं। अगर अपने अभी तक आपने गणित के assignment का वीडियो नहीं दिखा है देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, देख लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, बहुत जल्दी ही बाकी के वीडियोस, assignment के वीडियोस आपको प्राप्त हो जाएंगे। तो इसी के साथ मैं मिलता हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।